कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोग किसी काम से कहीं गए हों, पाँच दस मिनट के लिए बाइक को अपने पार्क किए हों और जब वापस आके स्टार्ट करने की कोशिश करें तो वो स्टार्ट नहीं होती है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि रास्ते पे ही चल देते बाइक बंद पड़ जाती है और दिक्कत तो तब हो जाती है जब कहीं आसपास कोई गैरेज या कोई मैकेनिक अवेलेबल नहीं होता है। ऐसे में क्या होता है ना, बाइक धक्का मार के उसे गैरेज तक लेकर के जाना पड़ता है, उसे ठीक करवाना पड़ता है। धक्का ना मारना पड़े उसके लिए आज मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो बने रहें वीडियो के लास्ट तक पूरी जानकारी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप और स्वागत है आपका Bikers Basic Knowledge में। बाइक ना चालू होने का कुछ बेसिक सा छोटा मोटा कारण होता है, जैसे कि आप सबसे पहले चेक करेंगे पेट्रोल टैंक, ठीक है, उसके बाद स्पार्क प्लग। तो पेट्रोल टैंक इसलिए चेक करना है क्योंकि होता है क्या ना, हम लोग कई बार हफ्ते दो हफ्ता का पेट्रोल भर लेते हैं बाइक पे और फिर चलाते रहते हैं चलाते रहते हैं, ध्यान नहीं देते हैं। तो इससे होता है क्या ना, कभी अचानक से ख़त्म हो जाता है और गाड़ी बंद पड़ जाता है और हमें लगता है कि कुछ ख़राब हो गया। तो सबसे पहले फ्यूल टैंक अपना चेक कर लें कि फ्यूल है या नहीं, और अगर फ्यूल है तो फिर उसके बाद हमें चेक करना है इसका स्पार्क प्लग। फ्यूल टैंक को चेक कर लेने के बाद बारी आती है स्पार्क प्लग की। जी हाँ, तो अगर आपका स्पार्क प्लग कहीं शॉर्ट हो गया है तो भी आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी। अब पता कैसे करें कि हमारा स्पार्क प्लग शॉर्ट है, तो ये ख़राब होने से पहले कुछ साइन देती है, जैसे कि मिसिंग करना। ये मिसिंग करना यानी कि अगर आप को लगेगा ऐसा कि गाड़ी में पेट्रोल ही नहीं है, चाहे आप टंकी फुली क्यों ना रखें, लगेगा पेट्रोल ही नहीं, आप जितना भी एक्सेलरेटर दें ये भागेगी नहीं, एकदम रुक रुक के झटके ले लेके चलेगी। तो इसका मतलब है आपका स्पार्क प्लग शॉर्ट हो चुका है। तो स्पार्क प्लग अगर शॉर्ट है तो उसे चेंज कैसे करें, हमेशा एक स्पार्क प्लग कैरी करें अपने साथ में, और इसे अगर इस तरह से प्रॉब्लम आए तो इसे खोल करके तो वहीं पे चेंज कर ले और गाड़ी देखिए आप फिर से स्टार्ट करें, वो प्रॉपरली स्टार्ट हो जाएगी। तो इसे खोलने के लिए अब सोचेंगे आप कि हमारे पास तो पाना वगैरह नहीं है, तो एक्चुअली में जब हम बाइक नहीं लेते हैं तो हमें टूल किट के साथ कुछ मिलता है, ठीक है, टूल बॉक्स में, वो है ये। तो जब भी हम बाइक नहीं लेते हैं उसके साथ हमें ये मिलता है स्पार्क प्लग खोलने के लिए, इसे हमेशा कैरी करें। बहुत लोग क्या करता है कि इसे बाइक न्यू लेने के बाद इसे रख देते हैं घर पे, तो ये घर पे रखने के लिए नहीं है, ये हमेशा कैरी करने के लिए, ये इमरजेंसी में बहुत काम आता है। ये जो है हमारा स्पार्क प्लग खोलने का काम आता है। तो इसे खोलना कैसे है, ये हमारा एक पेचकस दिया होता है, उसे इस छेद में इसे घुसा देते हैं आर पार करके, उसके बाद लगा करके खोलना है। चलिए दिखा देता हूँ कैसे करते हैं। तो स्पार्क प्लग को खोलने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर के कैप को हटा लेना है। उसके बाद हमें ये वाला जो दिया हुआ हमें टूल बॉक्स में दिया होता है इसे लगाना है, और जो पेचकस होता है उसको हमें इस तरह से घुसा करके इसी तरह से घुमाना है। ये इजीली खुल जाएगा। देखिए दोस्तों ये ढीला हो गया, अभी हाथ से ही आराम से खुल जाएगा। आप इसे कहीं भी कैसे भी आराम से खोल सकते हैं, इसके लिए किसी मिस्त्री की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से ही कर सकते हैं। अब ये खुल जाने के बाद तो ये खुल जाने के बाद इसे चेक कर लें कि बहुत ज़्यादा कार्बन तो नहीं जमाना है जमा है, जैसे कि आप इस वक्त देख रहे होंगे इसमें।
ये बिल्कुल ठीक है, एकदम ठीक है, इसमें ना कार्बन जमा है ना कुछ है। तो ये तो मेरे बाइक ठीक है, इसीलिए इस पर कोई दिक्कत नहीं है। बट आप देख लें आपका में कार्बन तो नहीं जमा, कार्बन जमा है तो उसे झाड़ दे, साफ़ कर दे किसी कपड़े से, उसके बाद फिर वापस से लगा करके टाइट कर दे और स्टार्ट करके देखें तो स्टार्ट हो जाएगी। तो, तो जिस तरह से खोला गया था इसे लगाना भी वैसे ही है, वापस से इसे ठीक से बढ़िया से टाइट करके लगा दें। और अगर ये लूज रहेगी तो भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, बहुत ज़्यादा मिसिंग करेगी, इसीलिए इसलिए प्रॉपर से लगा करके टाइट कर लें। तो पहले खुद से हाथ से जितना टाइट हो सके कर ले, उसके बाद फिर से वही पेचकस लगा करके जिस तरह से खोला गया था उसी तरह से इसे वापस से टाइट भी कर दें। इतना भी टाइट ना कर दें कि इसका थ्रेड ही ख़राब हो जाए, अगर थ्रेड ख़राब हो गया तो बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगे। फिर उसे वापस इस तरह से लगा दें। हमेशा ध्यान रखें कि स्पार्क प्लग को खोलने से पहले चेक कर लें कि करंट आ रहा है नहीं, उसके लिए पहले ऊपर का एक कैप फटा करके उसके सामने रखें और देखें, ये देखिए आप स्पार्क देख पा रहे होंगे ये प्रॉपरली आ रहा है नहीं, ये प्रॉपरली अगर आ रहा है तो फिर ठीक है। और करंट आने के बाद भी अगर प्रॉपरली स्टार्ट नहीं हो रहा तब आप अपने स्पार्क प्लग को खोल करके चेक कर सकते हैं और सब कुछ ठीक है तो फिर कैप वापस से लगा करके फिट कर दें। कई बार क्या होता है एयर फिल्टर के चलते भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। क्या होता है कि बहुत डस्टी एरिया में गाड़ी चलने की वजह से उस पर डस्ट जम जाता है एयर फिल्टर पे और वो चोक हो जाता है, जिसके चलते हवा प्रॉपरली इंजन खींच नहीं पाती है और वो स्टार्ट नहीं होता। और बहुत बार क्या होता है कि बहुत से गाड़ियों का एयर फिल्टर का लाइन होता है सीट के नीचे, और सीट के नीचे ही टूल बॉक्स का रखने का भी जगह है, मतलब टूल बॉक्स होता है उसके नीचे। तो बहुत लोग क्या करते हैं कागज़ वगैरह नीचे रख देते हैं, जिसके वजह से वो लाइन के आगे कागज़ आ जाती है, या फिर कपड़ा रख देते हैं तो कपड़ा आ जाता है, या टूल बॉक्स का जो किट है वो आ जाता है और जाम कर देता है रास्ता को, जिससे हवा नहीं जा पाती और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाती। तो वो भी एक बार चेक कर ले अपना, अगर गाड़ी के नीचे से एयर का लाइन है तो एक बार सीट उठा करके चेक कर लें कि प्रॉपरली हवा जा रही है या नहीं जा रही है। अगर वहाँ से जाम है तो उसे हटा दें, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं। तो सिर्फ तीन पॉइंट है जिसे देख करके आप गाड़ी अपना स्टार्ट करके प्रॉपरली गैरेज पहुंच सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो। सबसे पहला तो हो गया फ्यूल टैंक, ठीक है, दूसरा हो गया आपका स्पार्क प्लग, और तीसरा आपका एयर फिल्टर। तो ये तीनों चीज़ें आप एक बार ध्यान दे देंगे तो आपकी गाड़ी प्रॉपरली स्टार्ट हो ही जाएगी। आप कहीं भी रहे आप फंसेंगे नहीं, आप प्रॉपरली घर पहुंच जाएंगे या फिर आप अपने मैकेनिक के पास तक तो पहुंच ही जाएंगे। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके इसी तरह बाइक से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए, और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.